नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई हैं। आप सभी लोगों को बताना चाहता हूँ, स्वास्थ्य विभाग में सरकारी भर्ती के लिए विज्ञापन यहाँ पे जारी कर दिया गया है। सभी तरीके के पद यहाँ पे रहने वाले हैं। नर्स की वैकेंसी यहाँ पे आ चुकी है। इसके अतिरिक्त यहाँ पे लैब टेक्नीशियन की पोस्ट यहाँ पे रहेगी। साथ ही साथ यहाँ पे field worker, scientist, project assistant और भी यहाँ पे देखिए अन्य पद यहाँ पे रहने वाले हैं। ऑल इंडिया वैकेंसी है, सभी राज्य के कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। मात्र एक छोटा सा इंटरव्यू आप सभी लोग का यहाँ पे लिया जाएगा और इंटरव्यू के माध्यम से आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। सबसे पहले आप सभी लोग ये जान लें, इस बार जो वैकेंसी यहाँ पर जो रिलीज़ की गई है, आप सभी लोग यहाँ पे हेडिंग पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है Nizam institute of medical sciences, इनके द्वारा सरकारी भर्ती का विज्ञापन यहाँ पे आ चुका है। ऑफिशियल Notification आपको यहाँ पर दिया जा रहा है। किस तरीके से अप्लाई करेंगे, लास्ट डेट यहाँ पे क्या रहने वाली है, पोस्ट वाइज कितनी क्या वैकेंसी शामिल की गई है, एज क्राइटेरिया, क्वालिफिकेशन और सैलरी पैकेज के बारे में इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। और इंटरव्यू में शामिल होने के लिए जो भी इंस्ट्रक्शंस आपको यहाँ पर दिए जा रहे हैं, सारी जानकारी मैं आपको यहाँ पर रीड करके बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, इस वीडियो को यहाँ पे लाइक कर देना है, दिल से इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। सबसे पहले और सबसे तेज ये जो इन्फॉर्मेशन है एकमात्र हमारे यूट्यूब चैनल द्वारा आपको यहाँ पे मिल रही है और ऑल इंडिया वैकेंसी है, सभी राज्य के कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। तो लाइक जरूर करें इस वीडियो को। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल वगैरह है, आप सभी लोग हमसे हमें पूछ सकते हैं। देख पा रहे हैं स्वास्थ्य विभाग में जितनी भी सरकारी भर्ती आ रही है, हमारा यूट्यूब चैनल सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे कवर कर रहा है। जो भी इन्फॉर्मेशन आगे आने वाली है, अब आपसे यहाँ पे जानकारी ना छूटे, इसके लिए क्या करना होगा, अभी चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक कर लें। स्वास्थ्य विभाग की हर एक सरकारी भर्ती की जानकारी इसी तरीके से आगे पाते रहते। बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को और बढ़ जाते हैं अपनी वैकेंसी टेबल की ओर। तो दोस्तों देखिए, पहली जो पोस्ट यहाँ पे जो रहने वाली है साइंटिस्ट की यहाँ पे रहेंगी। साइंटिस्ट बी की ये पोस्ट है, दो पद यहाँ पे निकाले गए हैं। दस महीनों के लिए आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग दी जाएगी। इकसठ हज़ार रुपये पर मंथ बेसिस पर सैलरी मिलने वाली है। इसके अतिरिक्त आपको यहाँ पे तीस परसेंट एच आर ए भी मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पे देखिए क्वालिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए एम बी बी एस और देखिए बी डी एस वाले सभी डॉक्टर्स यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। एक साल का जो है आपको यहाँ पे कार्य अनुभव भी चाहिए, क्लिनिकल रिसर्च का हो और देखिए मास्टर डिग्री रखते हो लाइफ साइंस में तो भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पे तीन साल का आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस चाहिए और देखिए पी एच डी कैंडिडेट है तो भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। पैंतीस साल उम्र आपके यहाँ पे रखी गई है। दोस्तों देखिए अगली जो पोस्ट है प्रोजेक्ट असिस्टेंट की यहाँ पे रहेगी। कुल मिला के दो पद यहाँ पे निकाले गए हैं। दस महीनों के लिए आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलने वाली है। इकतीस हज़ार रुपये पर मंथ बेसिस पे आपको यहाँ पे सैलरी दी जाएगी। एम फार्मा और देखिए डी फार्मा वाले सभी कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। इसके लिए आपको यहाँ पे एक साल का कार्य अनुभव भी चाहिए, एक्सपीरियंस भी आपसे यहाँ पर मांगा जा रहा है। क्लिनिकल रिसर्च का ये एक्सपीरियंस हो और देखिए क्लिनिकल ट्रायल के अंतर्गत यहाँ पे होना जरूरी है। तीस साल उम्र आपके यहाँ पे रखी गई है, आप लोग यहाँ पे आवेदन करें। दोस्तों देखिए अगली जो पोस्ट यहाँ पे जो निकाली गई है जूनियर नर्स की यहाँ पे रहेगी। नर्स की पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है, एक पद यहाँ पे रहेगा। दस महीनों के लिए आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलने वाली है। अठारह हज़ार रुपये आपको यहाँ पे सैलरी दी जाएगी। जितने भी कैंडिडेट यहाँ पे देखिए डिग्री रखते हैं लाइफ साइंस की और देखिए सर्टिफिकेट कोर्स रखते हैं anm का दो साल के एक्सपीरियंस के साथ और देखिए जी एन एम का डिप्लोमा है तो भी आप लोग यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। अट्ठाईस साल आपको यहाँ पे उम्र रखी गई है। इस एज तक के सभी कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगली जो पोस्ट यहाँ पे जो रहने वाली है फील्ड वर्कर की यहाँ पे रहेगी। कुल मिला के दो पद यहाँ पे रहने वाले हैं। दस दस महीनों के लिए आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलने वाली है। अठारह हज़ार रुपये आपको यहाँ पे सैलरी दी जाएगी। बी फार्मेसी वाले सभी कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। पाँच साल का एक्सपीरियंस भी आपसे यहाँ पे मांगा जा रहा है। क्लिनिकल रिसर्च का हो या फिर देखिए क्लिनिकल ट्रायल का हो और या फिर देखिए एम फार्मा हो या फिर देखिए डी फार्मा हो तो भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तीस साल उम्र आपकी यहाँ पे रखी गई है। अगली जो पोस्ट यहाँ पे जो रहने वाली है रिसर्च असिस्टेंट की यहाँ पे रहेगी। एक पद यहाँ पे रहने वाला है। दस महीनों के लिए आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलने वाली है। इकतीस हज़ार रुपये आपको यहाँ पे सैलरी दी जाएगी। और दोस्तों यहाँ पे देखिए एम फार्मा और डी फार्मा वाले सभी कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। एक साल का आपसे यहाँ पे कार्य अनुभव भी मांगा जा रहा है क्लिनिकल रिसर्च का या फिर देखिए क्लिनिकल ट्रायल के अंतर्गत। तीस साल उम्र आपके यहाँ पे रखी गई है। दोस्तों देखिए अगली जो पोस्ट यहाँ पे जो रहने वाली है लैब टेक्नीशियन के यहाँ पे रहेगी। ग्रेड थ्री ये पोस्ट है, दो पद यहाँ पे निकाले गए हैं और यहाँ पे देखिए दस महीनों के लिए आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलने वाली है। अठारह हज़ार रुपये आपको यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है। और देखिए डी एम एल टी का कोर्स है अगर आपके पास तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई करें। पाँच साल का अनुभव भी आपसे यहाँ पे मांगा जा रहा है। यहाँ पे देखिए बी एस सी रखते हैं लैब टेक्नीशियन में तो भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। लैब एनालिटिकल पर्सन की यहाँ पे पोस्ट है, तीन पद यहाँ पे निकाले गए और देखिए दस महीनों के लिए आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलने वाली है। अठारह हज़ार रुपये आपको यहाँ पे सैलरी दी जाएगी। डीएमएलटी वाले सभी कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे पाँच साल के एक्सपीरियंस के साथ। और देखिए बीएससी की डिग्री है लैब टेक्नीशियन में तो भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, इंटरव्यू में शामिल हो सकते हैं। अब बात कर लेते हैं किस तरीके से आपको यहाँ पे इंटरव्यू में शामिल होना है। दोस्तों देखिए इंटरव्यू में शामिल होने के लिए आप सभी लोग को यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे फिल करके भेज देना है, जिसका फॉर्मेट जो है नीचे की तरफ आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। और देखिए टेम्परेरी पोस्ट ये निकाली गई है, आपको जो है यहाँ पे टेम्परेरी बेसिस पर ज्वाइनिंग मिलेगी। और देखिए एप्लीकेशन फॉर्म का जो फॉर्मेट है सबसे नीचे की तरफ आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। ये एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग यहाँ पे फिल करें। आपका पोस्ट का नाम, आपका नाम, आपके ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, आपके डेट ऑफ बर्थ, आपके नेशनलिटी, आपका एड्रेस और देखिए क्वालिफिकेशन की जानकारी। और यहाँ पे देखिए अगर आपके पास यहाँ पे एक्सपीरियंस है, कोई और अदर इन्फॉर्मेशन है तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे जानकारी दें। और देखिए इस एप्लीकेशन फॉर्म को जो है आपको यहाँ पे सेंड कर देना है। तो देखिए एड्रेस आपको यहाँ पे बताया जा रहा है, लिखा हुआ है address to which application should be sent. तो देखिए ये जो एड्रेस है आप लोगों को इस एड्रेस पे अपना एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे सेंड कर देना है। और देखिए लास्ट डेट मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, last date for the receipt of application form is twelfth of November two thousand twenty. तो बारह नवंबर तक जो है आप सभी लोग इस एड्रेस पे आप लोग अपना एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग यहाँ पे सेंड कर दें। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है डेट ऑफ इंटरव्यू, तो देखिए will be communicated over phone या फिर देखिए email to the short listed candidate. जितने भी कैंडिडेट यहाँ पे देखिए शॉर्ट लिस्टेड पाए जाएंगे आप सभी लोग को यहाँ पे कम्युनिकेट कर दिया जाएगा, आपको यहाँ पे सूचना मिल जाएगी फ़ोन के माध्यम से या फिर देखिए ईमेल आईडी के माध्यम से। और देखिए लास्ट डेट का आप लोग यहाँ पे याद रखें बारह नवंबर दो हज़ार बीस इसकी यहाँ पे लास्ट डेट यहाँ पे रहने वाली है। देखिए दोस्तों एक और इंस्ट्रक्शन आपको यहाँ पे दिया जा रहा है, लिखा हुआ है the application should be submitted in the enclosed format, must be accompanied by the attested copies of certificates. देखिए आप लोगों को अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ जितने भी आपके यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स हैं आपको फोटोकॉपी का सेट प्रोवाइड कराना होगा। और दोस्तों देखिए जो भी आपके मार्कशीट्स वगैरह हैं, जो भी आपके यहाँ पे सर्टिफिकेट है तो देखिए आपको यहाँ पे भेज देना है, आपको एड्रेस यहाँ पे बता दिया गया है और इस डेट तक आप लोग यहाँ पे सेंड कर दें।
तो दोस्तों पूरी जानकारी मैंने यहाँ पे कवर की है। उम्मीद करता हूँ इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे समझ में आ गई होगी और अपडेट आपको यहाँ पे मिल गया होगा। ऑल इंडिया वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है और सभी राज्य के कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे और मात्र जो है आपका यहाँ पे एक छोटा सा इंटरव्यू लिया जाएगा और इंटरव्यू के माध्यम से आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग मिल जाएगी। लाइक करें इस वीडियो को, अगर लगता है कुछ ना कुछ जानकारी आपको यहाँ पे इस वीडियो से मिली है तो लाइक जरूर करना इस वीडियो को। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल वगैरह है, आप सभी लोग हमसे यहाँ पे पूछ सकते हैं। देख पा रहे हैं स्वास्थ्य विभाग में जितनी भी सरकारी भर्ती आ रही है, हमारे यूट्यूब चैनल सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे कवर कर रहा है। जो भी इन्फॉर्मेशन आगे आने वाली है, अब आपसे यहाँ पे जानकारी ना छूटे इसके लिए क्या करना होगा, अभी चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक कर लें। स्वास्थ्य विभाग की हर एक सरकारी भर्ती की जानकारी इसी तरीके से आगे पाते रहते। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.